अभिवादन स्वीकार कीजिए Brajesh Misra का और आप देखना शुरू कर चुके हैं THEDEBATE। बहनों भाइयों, UTTAR PRADESH में एक अजीब सी घटना हुई है। एक हफ्ते के भीतर तीन आईएएस अफसरों ने, प्रॉपर आईएएस अफसरों ने इस्तीफा दे दिया। है ना चौंकाने वाली बात? तो आज इसके कारण समझने की कोशिश करेंगे कि ऐसा क्या हुआ कि एक हफ्ते के भीतर तीन प्रॉपर आईएएस अफसरों ने नौकरी से इस्तीफा दे दिया। आज की परिचर्चा इसी विषय पर है। बहनों भाइयों, UTTAR PRADESH में टॉप सर पोस्ट आईएएस, सबसे बेहतरीन नौकरी, वो भी यूपी कैडर, तीन आईएएस अफसरों ने इस्तीफा दे दिया। दो एडिशनल चीफ सेक्रेटरी रैंक के और एक प्रिंसिपल सेक्रेटरी रैंक का। रेणुका कुमार ने, यू-, यूपी की बहुत धाकड़ आईएएस अफसर रेणुका कुमार, जितनी भी महत्वपूर्ण जांचें हुई सब रेणुका कुमार ने की। बहुत ईमानदार अफसर। दिल्ली तैनाती भी गई थी, पता नहीं वहाँ क्या हुआ कि यूपी लौटी और लौटते ही इस्तीफा। बात यहीं रुकी नहीं। जूथिका पाणरकर 1988 बैच की अफसर, राज्यपाल की प्रमुख सचिव रही हैं, माध्यमिक शिक्षा में रही हैं, बहुत धाकड़ अधिकारी, इस्तीफा। और यहाँ तक बात रुकी नहीं। विकास गोठलवाल सीनियर आईएएस अफसर, छुट्टी पे गए हैं विदेश और भेज दिया है इस्तीफा। तो एक हफ्ते में यूपी कैडर के तीन आईएएस अफसरों ने इस्तीफा देकर पूरे कैडर में और पावर कॉरिडोर में सनसनी फैला दी है। यह अप्रत्याशित है और इसके पहले ऐसा कोई उदाहरण नहीं है कि एक हफ्ते के भीतर यूपी कैडर के तीन आईएएस अफसरों ने, वो भी प्रॉपर आईएएस अफसरों ने इस्तीफा दे दिया हो। कारण क्या है इसके पीछे? क्या कोई तनाव है? क्या कोई और वजह है? या सरकार के साथ तालमेल का अभाव है? या फिर काम का माहौल नहीं है? या फिर इनके पास इससे ज़्यादा बेहतर अपॉर्चुनिटीज़ हैं? क्या है? पहली बात तो आईएएस में चयन होना ही बहुत बड़ी बात है और आईएएस में नौकरी पाने के बाद इंसान को लगता है कि वो तो अब बहुत ऊपर की चीज़ हो गया, अपने को नेक्स्ट लेवल मानने लगता है और उस नौकरी से इस्तीफा दे देना ये अपने आप में थोड़ा आश्चर्य की बात है। लोग इस्तीफा देते हैं, कोई पॉलिटिक्स में जाता है, कोई सांसद बनता है, किसी को मिनिस्टर बनना होता है, यहाँ तक तो बात समझ में आती है कि चुनाव के दौरान इस्तीफा दे दिया, इलेक्शन लड़े, सांसद विधायक बने, मंत्री बन गए। लेकिन जब चुनाव नहीं है, कोई राजनीतिक मसला नहीं है, कोई पॉलिटिकल यूटिलिटी नहीं है, उस दौरान तीन तीन आईएएस इस्तीफा दे दें, बात तो थोड़ी सी खटकने वाली है। तो मैंने सोचा क्यों ना इस बारे में खुलकर चर्चा कर ली जाए कि कारण क्या है। यूपी कैडर की गिनती देश भर में आईएएस और आईपीएस के मामले में रॉयल कैडर के तौर पे होती है, राजशाही। यहाँ आईएएस और आईपीएस बन गए तो ज़िंदगी बेहतरीन, पैर पड़ते हैं लोग और ताकत हमेशा रहती है, चाहे साइड में ही रही है। खुशामद करने वालों की कतार, और उस नौकरी से कोई इस्तीफा दे रहा है और वो भी बिना किसी पॉलिटिकल रीजन के, तो बात तो चौंकाने वाली है। ये इत्तेफाक है या फिर कोई नाइत्तफाकी है, इस बारे में आज खुलकर चर्चा होनी चाहिए, क्योंकि ये कोई मामूली घटनाक्रम नहीं है। पावर कॉरिडोर ब्यूरोक्रेसी में, नौकरशाही में ये बड़ा बड़ी हलचल है। जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप हैं, जितने भी Facebook ग्रुप हैं और जो इंटरनल डिस्कशन है ब्यूरोक्रेट्स के बीच का, उसमें ये मसले को लेकर आग लगी हुई है, लेकिन खुलकर कोई नहीं बोल रहा है। तो खुलकर आज इस डिबेट में हम चर्चा करेंगे। आर एन श्रीवास्तव है मेरे साथ, former principal secretary home, IAS अधिकारी रहे हैं। विक्रम सिंह जी हैं, फॉर्मर डीजीपी, बहुत ही सीनियर आईपीएस अफसर रहे हैं। हरिश्चंद्र श्रीवास्तव, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता। हरिशंकर पांडे जी मेरे साथ मौजूद हैं, पीसीएस संघ के पूर्व अध्यक्ष मेरे साथ मौजूद हैं। और मनोज यादव काका, समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता, और केपी मलिक, बहुत ही जाने माने पत्रकार, और VIRENDRA SINGH जी। हरिश्चंद्र श्रीवास्तव थोड़ी देर में हमें ज्वाइन करेंगे। तो सबसे पहले कार्यक्रम।